तो चलो दोस्तों SHOPPING करने चलते हैं इतनी गर्मी में भी, लेकिन उससे पहले स्किन को प्रिपेयर ज़रूर करना। तो चलो दिखाते हैं और ये get ready with me video है। तो सबसे पहले मैंने अपने बालों को जस्ट पफ बना के इस तरह से पोनी बना लिया है, क्योंकि इतनी गर्मी में बाल खुले मुझे पसंद तो है नहीं। उसके बाद मैंने इयरिंग्स पहना है, क्योंकि है मेरे पास तो पहन लेते हैं, वरना पड़े पड़े सब ख़राब हो जाएगा। नेक्स्ट जो है, मैं अब अपने फेस के लिए चलो कुछ करते हैं, क्या करें। तो मैंने सबसे पहले मॉइस्चराइज कर रखा है अपने फेस को नहाने के टाइम ही, और बाहर जा रहे हैं इतनी धूप में तो हम लगाएंगे Sunscreen. मैं यूज़ कर रही हूँ WOW Sunscreen, जिसमें आता है SPF 55 और ये है PA+++। बहुत ही हाई वाला ब्रॉड स्पेक्ट्रम्स है जो कि UVA and UVB protection देता है, ऑल स्किन टाइप्स के लिए है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है और कोई भी वाइट कास्ट नहीं देता है। नॉन स्टिकी है, लाइट वेट है और भी बहुत ही अच्छी खूबी है इसकी कि ये नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। रास्पबेरी एक्सट्रैक्ट है, कैरेट सीड एक्सट्रैक्ट है, एवोकेडो ऑयल है। नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ इसमें कोई भी paraben, silicone, mineral oil, oxide colour या बेंजोफेनन नहीं है जो कि दूसरे नॉर्मल Sunscreen में मिलता है। तो उससे ये बहुत ही हटके है एंड मुझे पर्सनली बहुत पसंद भी है। वाटर रेसिस्टेंट है और जो है ना वो मेड इन इंडिया है, सबसे अच्छी बात। और ये सिर्फ सनरेज को, हानिकारक रेज को सिर्फ ब्लॉक ही नहीं करता है, बल्कि ये हमारे ब्लेमिशेस को सूथ करता है, सनबर्न से हमें हील करता है, एंटी एजिंग जो रिंकल्स है उससे थोड़ा डिमिनिश करने में हेल्प करता है। तो ओवरऑल ये बहुत सारे स्किन कंसर्न्स के ऊपर भी काम करता है। ऑल स्किन यूज़ कर सकते हो। और मेरा फेस आप देख रहे हो कितना अच्छा ग्लोई एंड कितना अच्छा प्लम्प, हाइड्रेटेड एंड मॉइस्चराइज दिख रहा है। वैसे तो ये मैट फिनिश देता है, ज़्यादा ऑयली नहीं रहता। तो Sunscreen के बाद मैं जो है कोई भी आप बीबी क्रीम लगाओ, मैं यहाँ स्किन टिंट लगा रही हूँ। तो इसे अपने फेस पे लगा के मैं जस्ट अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी हाथों से ही। इसके लिए कोई भी ब्रश की ज़रूरत नहीं है। SHOPPING करने जा रहे हैं, कोई बड़का तामझाम में थोड़ी जा रहे हैं। नेक्स्ट मैं कॉम्पैक्ट पाउडर से सेट कर रही हूँ। येस, तो अगर आपको ऑयली फील हो रहा है या बाहर जाएंगे तभी पसीना होगा, तो उसके लिए मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर से पूरे फेस को अच्छे से सेट कर लिया है। हालांकि ये वैसा तो नहीं है कि पूरा स्वेटिंग को रोक देगा, बट कुछ तो रोकेगा। उसके बाद मैंने आईब्रोज को जस्ट ब्रश किया है, कुछ भी नहीं लगाया है आईब्रोज में मैंने, जस्ट मैंने उसे स्पूली लेके ब्रश कर लिया है अपने आईब्रोज को। उसके बाद मैंने lip and cheek tint apply किया है, क्योंकि मेरा फेस एकदम फ्लैट लग रहा था अंडे की तरह, तो मैंने सोचा कि थोड़ा लिप एंड चीक टिंट लगा के एक शेपिंग दे देते हैं। आईज से भी लगाएंगे क्योंकि बड़ा फ्लैट सा लग रहा था इसीलिए, तो बस हाथ से ही आराम से ब्लेंड हो जाता है, इसीलिए मैंने लिप एंड चीक टिंट लगाया है। एंड अब मैं काजल लगा रही हूँ। काजल के बिना तो मुझे सब चीज़ अधूरा लगता है, एंड बाहर जाए एंड काजल ना लगाए, इम्पॉसिबल।
नेक्स्ट मैं सोच रही थी कि आईलाइनर लगाऊँ या नहीं तो फिर मैंने लगा लिया, पता नहीं क्यों, क्या सोच के, पर मुझे अच्छा लगता है आईलाइनर और काजल तो मैंने लगा लिया। मैंने फुल आई को कवर नहीं किया है आईलाइनर में, सिर्फ मैंने विंग ही बनाया है और बहुत ही अच्छा लग रहा था। फिर मैंने ये न्यूड लिपस्टिक लगाई है, ब्राउन शेड है इसका, बहुत ही अच्छा। आपके पास जो है आप लगा सकते हो एंड आप इस तरह से कुछ रेडी हो सकते हो, बहुत ही क्विक हो जाएगा रेडी एंड आप एकदम हटके अच्छे भी लगोगे। सब्टल Makeup है, ईजी है, आपको धूप से भी सुरक्षा मिल जाएगा वाव के Sunscreen से। वैसे आप लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो, वहाँ मैं दे दूँगी आपके सुविधा के लिए। वैसे आज का वीडियो आपको कैसा लगा तो मुझे बताना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओ कि कैसा लगा आज का video. Okay bye, take care और ये हंसते रहो मुस्कुराते रहो, बाय। और हाँ चलो SHOPPING करने चलते हैं। <laughs>